दोस्तों नमस्कार, अपने चैनल पे मैं Vijay prakash आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्त, मैंने कल ही अपने वीडियो में कहा था कि आज से कल तक सीईओ मिस्टर एस द्वारा कॉर्पोरेट इवेंट जरूर होना चाहिए। चलिए, मेरा यह भी अनुमान 100% सत्य हुआ। आपके ओ फाउंडर बैक ऑफिस में इसके रिगार्डिंग मैसेज आ गया है। Hello OnPassivian, you are invited to the live international web conference with mister Ash Mufareh. यह इवेंट ओनली ब्रांड एम्बेसडर के लिए है। आज है 13 दिसंबर, मंगलवार का दिन है। मंगल मूर्ति मारुति नंदन, सकल अमंगल मूल निकंदन। आज Founders के लिए कुछ जरूर स्पेशल हो सकता है। इंडियन समय के अनुसार आज रात साढ़े दस बजे यह Corporate webinar शुरू होना है। आप समय से यहां जुड़ने का जरूर प्रयास करें ताकि आज रात के कॉर्पोरेट इवेंट में मिले अपडेट्स का आप भी साक्षी बन सकें। आज O connect, O tracker and O play के साथ साथ कुछ और भी नए अपडेट्स हमें मिल सकते हैं। मैं तो कुछ खास कहना चाहता नहीं हूं क्योंकि छोटी मुंह बड़ी बातें हो जाएंगी, पर इतना जरूर कहना चाहूंगा कि अब चाहे जैसे भी हो, चाहे जो कुछ भी करना पड़े, अब कोई ऐसी व्यवस्था जरूर होनी चाहिए जिससे Founders को एप्पल के दर्शन हो सकें। मुझे पता है कि अब बहुत जल्दी होने वाला है, मगर अब किसी भी कारण से इसमें देर होता है तो मुश्किलें बढ़ेंगी बहुत सारे Founders के। इसी से मिलने वाले इनकम के नाम पर बहुत सारे Founders उधार ले लिए हैं, कर्जे ले लिए हैं कि इससे इनकम शुरू होते ही हम चुका देंगे। वे कर्ज देने वाले को डेट पर डेट दिए जा रहे हैं। बहुतों ने तो 31 दिसंबर तक का लास्ट डेट भी दे दिया है। अगर 31 दिसंबर तक भी कुछ नहीं होता है तो ऐसे Founders की परेशानियां बढ़ने वाली है, क्योंकि तगादा करने वाले बख्शेंगे नहीं, उन्हें तो किसी भी हाल में अपना पैसा वापस चाहिए। अगर Founders के एप्पल आने कम संख्या में भी शुरू होते हैं तब भी उनकी तकलीफें बहुत हद तक कम होगी। उम्मीद है आज के कॉर्पोरेट इवेंट में बहुत सी चर्चाएं होंगी, क्योंकि मुश्किल से इस दिसंबर मंथ में अब 17 से 18 दिन ही बचे हैं। अगर सब कुछ 2022 में ही होना है तो अब 2022 में सिर्फ 17 से 18 दिन ही रह गए हैं। बड़ी कसमकस है इस जिंदगी की दोस्त, कभी जिंदगी का एक एक पल कैसे गुजर जाता है पता ही नहीं चलता, और कभी-कभी जिंदगी का एक एक पल कितने मुश्किल से गुजरता है, बिल्कुल धीरे-धीरे शायद आपने भी कभी फील किया हो। सुख की रातें खुशी के दिन कैसे निकल जाते हैं पता ही नहीं चलता, बट दुख की रातें तकलीफों के दिन कैसे आहिस्ता आहिस्ता कटते हैं, यह जिसके ऊपर होता है बस वही जानता है। मैं ऐसे बहुत सारे Founders को जानता हूं जिनके जिंदगी के एक एक पल काफी तकलीफों में कट रहे हैं। चूंकि जेब में उसके फूटी कौड़ी भी नहीं है, पर वह बात करता है बीएमडब्ल्यू, ऑडी और मर्सिडीज का। अब इस हालत में तो लोग उस पर हंसेंगे ही कि कर्जे तो किसी का लौटा नहीं पा रहा है, घर परिवार भी बड़ी मुश्किल से चल रहा है और इसके मुंह से ऑडी, बीएमडब्ल्यू, मर्सिडीज के नीचे कुछ निकलता ही नहीं। दोस्त, इस हालत में कोई भी सुनकर हंसेगा। एक रिक्शा खींचने वाला आप ही से अगर कहे कि मैं बहुत जल्दी बीएमडब्ल्यू लेने वाला हूं, क्या आप विश्वास कर लेंगे उसकी बातों पर? क्या आप नहीं हंसेंगे उस पर? कुछ यही हाल Founders के साथ भी हो रहे हैं।
अधिकांश Founders की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है, वे दस पांच हजार कहीं से अर्न भी कर रहे हैं तो समझ नहीं पा रहे हैं कि इससे घर परिवार का गुजारा करूं या बहन बेटियों के शादी में जो कर्जे चढ़े हैं उसे चुकाऊं। इस परिस्थिति में उन्हें आशा की किरण के रूप में सिर्फ और सिर्फ Onpassive ही दिखाई दे रहा है। वे बस इसी से आस लगाए, उम्मीद लगाए बैठे हैं कि अब जो कुछ भी होगा इसी से होगा, अब दूसरा कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा। Onpassive से ही अब कुछ भी जिंदगी में हो पाना संभव है। दोस्त, प्रोसेस को एंजॉय करने को चाहे कोई भी Founders या लीडर्स कहे, बट यह हकीकत है कि पैसे की जरूरत सभी को है। अब इसी में किसी को कम जरूरत है तो किसी को अधिक। जिनके पास अच्छे खासे इनकम के जरिए हैं उन्हें बहुत अधिक फर्क इससे नहीं पड़ता है, इनकम आज स्टार्ट हो या एक साल बाद हो। पर जो चारों ओर से समस्याओं से घिर चुके हैं, कर्जे वाले दरवाजे पे आके शोर शराबा बेइज्जती करके जा रहे हैं, इन्हें सख्त जरूरत है पैसों की, इनकम की। रही Founders के Onpassive पे विश्वास और भरोसे की बात, तो इस बात का कोई इसी से अंदाजा लगा सकता है कि उसने कर्ज वसूली करने वालों से बार बार यही कहते आ रहा है कि बस एक बार Onpassive से इनकम स्टार्ट हो जाने दीजिए, आपके पाई पाई सारे कर्जे चुका दूंगा। दोस्त, उस Founders को कितना भरोसा है Onpassive पर, यह उसके बातों में साफ झलक रहा है। मैं एक फाउंडर को जानता हूं दोस्त, उसके फैमिली में उसके पिताजी, पत्नी और बच्चे हैं। उसकी चार सिस्टर थी, उसने चारों का शादी कर दिया, मगर अपने सर पे दस लाख का कर्जा भी चढ़ा लिया। आज देंगे कल देंगे करते करते सालों बीत गए। अब कर्ज देने वाले इसके घर पे रोज आके गाली गलौज कर रहे हैं। वह खुद दिल्ली में जाके किसी फैक्ट्री में दस बारह हजार पर काम कर रहा है, जबकि उसे भी पता है कि इस कमाई से मैं एक रुपया भी कर्जा नहीं चुका सकता, यहां तो दस लाख की बात है। चूंकि वह दस बारह हजार पारिवारिक खर्चे में ही कम पड़ जाता है। उसने कल मुझे फोन किया था, वह इतना रो रहा था कि रोने के रो में कुछ बोल नहीं पा रहा था। मैंने कहा संभालो अपने आप को, सब कुछ ठीक हो जाएगा। उसने कहा क्या ठीक हो जाएगा सर जी, मैं तो दिल्ली में हूं, उधर लोग आज दरवाजे पे आके मेरे पिताजी और मेरी पत्नी तक को मारे हैं थप्पड़ से, घर में आग लगाने को बोल रहे हैं, सबको जला देने की धमकियां दे रहे हैं। दोस्त, मैं उसकी बातें सुनकर खुद भावुक हो गया, उसे समझाते रहा, मगर समझाने से तो उसके समस्या का समाधान नहीं होने वाला। पिता और पत्नी का थप्पड़ वापस नहीं आने वाला। बेचारा रोज मरमर कर जी रहा है, पता नहीं वे लोग कब उसके घर परिवार को उजाड़ देंगे, क्योंकि वे दबंग किस्म के लोग हैं, कभी भी कुछ भी कर सकते हैं। अब लास्ट डेट उसने दिसंबर इकतीस तक का दे दिया है कि Onpassive से इनकम आरंभ होते ही मैं दिसंबर से कंटिन्यू हर महीने कुछ ना कुछ पैसे लौटाता रहूंगा। अब वे लोग इकतीस दिसंबर तक का वेट कर रहे हैं, इसके बाद क्या होगा उसे भी नहीं पता। वह तो बस इसलिए घबराया हुआ है कि दिसंबर भी करीब आधा निकल गया, ना पेड प्रोडक्ट आया, ना ओ कनेक्ट आया, ना पे प्लान, ना पैकेज ही आया, रेफरल लिंक भी नहीं आया, इनकम की तो अभी बात ही छोड़िए। अब तो मुझे परिवार सहित इकतीस दिसंबर के बाद सुसाइड करना पड़ेगा, दूसरा कोई भी रास्ता मुझे नजर नहीं आ रहा। दोस्त, मैंने उसे समझाने का बहुत प्रयास किया कि धैर्य रखो, विश्वास करो, सब कुछ ठीक हो जाएगा, तुम आराम से अपने सारे कर्जे चुका सकोगे, हिम्मत रखो, ऊपर वाले शायद तुम्हारी अंतिम इम्तिहान ले रहे हैं। सुसाइड करना समाधान नहीं है समस्याओं का। अब क्या हार मानना जब तुम अपनी जीत के इतने करीब आ गए हो। मैंने उससे कहा कि जब हम अपनी चिंता को आस्था में परिवर्तित कर देते हैं, तब ऊपर वाले हमारे संघर्ष को आशीर्वाद में परिवर्तित कर देते हैं। दोस्त, यह सच्चाई है कि लोग हाल चाल तक पूछना छोड़ देते हैं जब उन्हें पता चलता है कि आप पैसे की वजह से असहाय और लाचार हो गए हैं। पतंग और जिंदगी में एक समानता कॉमन है, ये दोनों जब ऊंचाई में हों तो वाह वाह होती है, वरना नीचे पतंग भी तबाह होता है और जिंदगी भी तबाह होती है। दोस्त, जिंदगी की सुंदरता इस बात में नहीं है कि हम कितना खुश हैं, बल्कि इस बात में है कि हमसे कितने लोग खुश रहते हैं। ऊंचाई पर जाना भी बहुत मुश्किल काम नहीं है, ऊंचाई पर टिके रहना और ग्रो करते रहना ये बड़ी बात है जो हमें Onpassive में मिलने वाला है। मैं जानता हूं अधिकांश founders के स्टोरी लगभग एक जैसे ही है, बट पैनिक नहीं होना है दोस्त। ऊपर वाले हमारी अंतिम परीक्षा ले रहे हैं, इसमें हम पास हो गए तो सब कुछ हमें हासिल होने वाला है जो चाहत है हमारी, जो सपना है हमारा। थोड़ा और धैर्य रखें, थोड़ा और वेट करें। सीईओ मिस्टर एस द्वारा हमें कभी भी सरप्राइज मिल सकता है, भरोसा रखें। सभी प्रोडक्ट भी आएंगे, रेफरल लिंक भी आएगा, पे स्ट्रक्चर एंड पैकेज भी आएगा, वैलेट भी स्ट्रांग होने लगेगा। ये जब आने शुरू हो जाएंगे तो धराधर आते जाएंगे। बस हमारे कामयाबी के दिन अब शुरू होने ही वाले हैं। बहुत जल्दी हमें बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है, बहुत जल्दी हमारे जिंदगी बदलने की शुरुआत होने वाली है। जीत के इतने करीब आके मायूस बिल्कुल भी नहीं होना है दोस्त। मैंने कल ही अपने वीडियो में चर्चा किया था कि अमेजॉन के टोटल प्रॉफिटेबिलिटी का 40% हिस्सा अकेले उसके Amazon web service AWS data centre से आता है। आप डेटा सेंटर से जनरेट होने वाले रेवेन्यू का अंदाजा लगा सकते हैं और Onpassive के पास कई शक्तिशाली डेटा सेंटर होने वाले हैं। एक तो दो तीन महीने से वर्क में भी है, धैर्य रखिए, सब कुछ होगा, हम 100% जीत रहे हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर दें और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर दें। आपके उज्जवल भविष्य की कामनाओं के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्त, धन्यवाद।